नमस्कार, आप देख रहे हैं NEXT9NEWS और मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। आपको बता दें कि पिछले सत्रह दिनों से उत्तराखंड के उत्तरकाशी में सुरंग में काम करने वाले मजदूर अपनी ज़िंदगी की जंग लड़ रहे हैं और आज उन मजदूरों के लिए एक नए सूर्य की किरण सामने आने वाली है। अब से महज कुछ ही देर में जो मजदूर है, फंसे हुए मजदूरों को निकालने का रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू हो चुका है। एक एक करके तमाम इकतालीस मजदूरों को बाहर निकाला जाएगा, जिसके लिए एनडीआरएफ, एसडीआरएफ समेत सेना की टुकड़ी भी वहां पर तैनात है और वे तमाम लोग सुरंग के अंदर प्रवेश कर चुके हैं। आपको बता दें कि चुनाव जिस प्रकार से सुरंग में आने वाली तमाम अड़कलों को दूर करके और एक बार फिर से उन इकतालीस मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकालने का काम शुरू हो चुका है। जी हाँ, तमाम दिक्कतों को पार पा करके जिस प्रकार से बचाव कर्मियों ने सुरंग के आर पार पाइप को डाला और उसके बाद से लगातार सुरंग में इकतालीस एम्बुलेंस को लगाया जा रहा है। जिस प्रकार एक एक मजदूर को वहां से निकालकर और सीधा अस्पताल भर्ती करने की तैयारियां जो है सरकार की चल रही है। वहीं आपको बता दें कि पिछले सत्रह दिनों में जिस प्रकार से इस सुरंग का रेस्क्यू करने का काम जो है वो अंतिम अंजाम तक पहुंचा है, इसके लिए भारतीय सेना से लगाकर इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अधिकारियों ने कड़ी मेहनत की है। उसी के साथ साथ उन मजदूरों तक पौष्टिक आहार पहुंचाना, उसके साथ साथ उन तक दवाइयां पहुंचाना, ये तमाम चीज़ें थी जो एक प्रकार से प्रशासन के लिए चुनौती बनी हुई थी, लेकिन इन पर काम किया गया और अब कुछ ही देर में जो मजदूर हैं उनको बाहर निकाल लिया जाएगा। सुरक्षित एक एक करके सभी मजदूरों को बाहर निकाल लिया जाएगा। आपको बता दें कि मजदूरों के परिवार के सदस्य भी सुरंग के पास मौजूद हैं और उन्हें अपने परिवारों से मिलने का भी वक्त दिया जाएगा और जिसके बाद सीधा उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया जाएगा ताकि नेचुरल वातावरण में आने पर उन्हें किसी प्रकार की, की समस्या का सामना ना करना पड़े। तो बहरहाल आपको बता दें कि इकतालीस मजदूरों के रेस्क्यू का काम जो है पिछले सत्रह दिनों से लगातार जारी है और इस प्रकार से तमाम विभागों की टीमों ने, एक्सपर्ट्स ने इस काम को अंतिम अंजाम तक पहुंचाया है और मजदूरों की ज़िंदगी का एक नया क्षण सामने आने वाला है। तो जिस प्रकार से ये काम किया गया तमाम विभागों की तरफ से, तो ये एक बेहतरीन जो अभियान है इसको अब पूरा कर लिया गया है। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS। नमस्कार।